अजीत वेब टीवी देखरे सारे देश विदेश देदर्शकांदा मैं रमन पीज सुवागत कर दी हाँ साधा प्रोग्राम आपो अपनी गाल इस देविच आसी उना शिक्सियता नो मिल दे हाँ जिना ने अपनी जिंदगी वेच खास कीता होंदा है कुछ खास प्राप्तियां केतिया होंदियाने ते ओ बने होंदे ने दुनिया लेए लोका लेए एक चानन मुनारा वी और एक प्रेर ना सुरोत वी आज दी शक्सियत जिना नाला सी इस प्रोग्राम चिंबलना है वो एक और औरत होंदे नाते उना दी एनी मजबूत और एनी ज़दा परबावसल शाली शक्सियत है क्यों सिरफ नौजवाना वस्ते ही नहीं पूरे समाज वस्ते हिंदुस्तान वस्ते अते जिमैथोता कमा के पुरे संसार पदरते जड़े लोग कुछ करना चान देने उना वस्ते प्रेणा स्रोत ने और ओएजुकेशन दे खेतर विच एंडस्ट्री दे खेतर विच और बहुत सारे खेतर ने जिना विच उना ने अपनी विशेश पहचान बनाई है अपना एक नाम बनाया है और असी मिल दे हां मिस्स सुष्मा बल्या जी नू जड़े के एपीज एड्युकेशन ससाइटी दे अंडर चलन वालियां बहुत सारियां जड़ियां एड्युकेशन दियां गल्लाने उना नू लीड कर रहे ने और समाज ले एक बहुत वड़ा पले करना वाला काम भी का रहे ने सुष्मा बल्या जीदा मैं दो मिस्का जी कि हां चल मैं बस बिलकुल ठीच जी मैं जोदो भी तोड़े जिनिया प्राप्तियां ने तोड़े काम मैं तोड़े एवन रज्यू में देखन दा मोका मिलदा है तो एक बड़ी लंबी लिस्ट है बहुत सारियां चीवमेंट्स बहुत सारियां संस्थामा दे तुसी प्रेजिडेंट हो फाउंडर तुसी चेयर परसन हो और अलग लग तरह दे बिजनस ने लग लग तरह दे सेक्टर्स ने जिनाज़े तुसी स्टाड़ी भी कीती है और उना विचे एक वक्री पहचान बनाई है इन्या सारी प्राप्त या जिनाज सामना करना प्याँ जवाब हाँ और ना दुनों दूंगी तो एस करके कि जड़ा मेरा बच्पन सी ओ ता हमेशा मेरे फादर मदर सी कदी उनाने मैंनों महसूस ही नहीं होन दिखता कि कुडी और मुंडे चे कोई फरक है जी तर देरफोर हमेशा उनाने लेकिन जड़ असी कार्या शेत्र चे उतर देएं एक्चुली काम करन चे उतर देएं और खासकर व्याद बाद कर दा जुमा बच्या दा जुमा ओ सारा जड़ा आनने तो चनौतियां तो दोनों तरफी होन दियां जी एक ता हो जानन दा है बैलंसिंग कि भी किद्दा तु भी साधी शैद एक्सपेक्टेशन जादा हों दी है लेकिन नालो नाल एक भी चनौति हों दी है कि जड़े बारवल जो चीज एक हंड़िट परसंट कोई आदमी कर दा है तो एक औरत नो कम से कम होदा डेट सो परसंट मेरे हिसाब नाल करना पेंदा अपने आपनों प्रू प्रसंटिंग भी रहा क्योंकि कई बार हो सोच दे है कि औरत है की कर लेगी तो ओस तरीके नाल एक अडवांटेज भी मिल जानदा है कि तो रही अंदली जड़ी स्पिरेट हो जादा मजबूत हो जानदी है अगर कोई बंदा तो आनो चैलेंज दिनदा है या तो अड़े काबले दे कोई कोशन मार्क लगांदा है फिर लगदा है कि आसी प्रूव करके दिखावांगे और ओदे नाल फिर इक होर इंस्पिरेशन मिल दी एक होर मोटिवेशन मिल दी ता मैं था हमेशा जड़ चनौती आई है उना नो किसम दा ऑपर्चुनेटी समझ के अपने आप जो एजुकेशन दिती जा रही है और जिस दी हुन अगला एक पड़ा है यूनिवरस्टी दे जरिये अगला स्टेप बाकी जो एजुकेशन दे सिस्टम है साड़े हिंदुस्तान विच ओदेनालो कितना थोड़ा वक रहा है सब तो जादा था फरक मेरे ख्याल बुनियाद ही है क्योंकि एजड़े एजुकेशन संस्था है गियां यह सपने चे सेटाप किती गईयां सी ए मेरे फादर दी एक विश सीगी एक डिजायर सीगी ओ फ्रीडम फाइटर भी सीगे जे भी गए सी क्विट इंडिया मुममंट संस्था बनाईए जड़ी की विश्दित तौरते भी पूरी तरह संपूरन होन साइंटिफिक भी होन और साड़े इंडियन कल्चर और खासकर जड़ी वैल्यूज है गियां human values उना दे उत्ते भी त्यांदवे और उस उना दा ख्याल यह सेगा की हर बच्चे से एक हर किसम पूटेंशल हैगी जड़ी की संस्था नो नर्चर करना चाहिए ड्वेलप करना चाहिए तरह सोच के असी संस्था शुरू कीती हैं सी स्कूल भी कॉलेज भी और उसे विजन नो मिशन नो असी आगे लाके चल रहे हैं लेकिन जड़ी साड़ी यूनिवरस्टी है खासकर ओ यूके तो और कई इतना दी सक्षियत और हस्तियां हैं जैना नो समिलत करके असी एक कोशिश कीती है कि इतना दी यूनिवरस्टी बनाई है जचे जड़ी एजूकेशन दिती जा रही है ओ एक होलियस्टिक होए ट्रांस डिसिप्लिनरी होए और उचे इतना दा बच्चिया जड़ी आपनी इंडस्ट्री स्थाफित करन दे काबल होन और यह जड़ी ओ जॉब्स भी लैंग जा रहे है ओधे लही त्यार भी होन एक तर्फ पर नालो नाल ए नहीं कि एक जॉब लही उना नू तयार कीता उना चीड़ी सोच पैदा किती जाए ज़ी थिंकिंग पावर प्याजा कीती जाए कि ओ अगे लई भी अपने आपनो अपना क्यारियर हो और बढ़ा सकती है मतलब के जड़े आज दे यूथ ने ओ सिरफ नौकरी लई या अपने काम लई नी एंटप नौशिप दी जड़ी पावना है ओ भी डिवेलप करके चलन ओ भी थोड़ी गाल सही लेकिन अजके जड़ी नौकरी भी तुसी देखो ओ भी तुसी कैसे भी इंडस्ट्रिस नो पुछो या कैसे भी प्रफेक्शन से पता करो तर असी इतना दे लोग चौन दे हैं जेनाचे अज दी नौलेज और स्किल नहा हुए लेकिन इतना दी सोचन दी शक्ती होए इतना और नहीं सोच निकाल सकन और अगे चलके और भी जड़ी चीजा होना हुटते कोई नहीं इन्वाइरनमेंट क्रियेट होन दी है कोई नहीं प्राबलम क्रियेट होन दी है ता ओ दे थरू और सोच सकन और अज दे जड़ी साधी जनरल एजुकेशनल इंस्टिचूशना तो अचीज नहीं कर पा रहे हैं तो जड़ा जड़ा योगदान रहा है ओ एजुकेशन दे सिख्या दे खेतर वीच है तो इसी एक बड़े एडवांस लेवल दी बड़ी विक्सित लेवल दी जड़ी सिख्या है ओवी इंटर्डूस कीती हैं दोस्तान दे बेच पर इक भी आज दे खेतर वीच बहुत मेंगे भी हुंदी जा रही है तो एक आम इंसान जड़ा है व अपने बच्चे नहीं बहुत अच्छे यह वड़े लेवल दी एजुकेशन दवान दे वीच बड़ी वार अपने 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 अपनों असमरत मैसूस कर दा कि मेर तो बच्चे प्रफिश नीदे होईगी बढ़ाना दा चांदा है उस तरह अपने श्टूडेंस लेए उस तरह विद्यार थे यह जड़े काबल ने उना ली एपी जी दजड़ा नाम है यह जड़ी कोशिशा ने ओ कित तक काम कर दिया ने जड़ा है कि मैं बिलीव कर दी है कि जड़े ब एपी जड़े सत्या यूनिवर्स्टी चैसी किया किसी भी बच्चे ने ज़े सिरफ दबे परसंट तो उपर मार्क्स लिते हों अपने बोर्ड एग्जाम से तो उन्हों साल चे सिरफ दस हजार उपए फीस देनी पहोगी अच्छा जी पर एग्जामपल किसे भी कोर्स ली क किसे भी कोर्स ली अंडर्ग्राजुएट लेवल चे जी उच्छे असी बलके मेरे फादर दे नाम स्कॉलर्शिप इंस्टीूट कीती है डॉक्टर सत्या पॉल मेरिट स्कॉलर्शिप पर ओदे अलावा असी जड़े नीडी बच्चे हैं लेकिन जड़े मेरिटोरियस हैं उना नो भी असी काफी फी कंसेक्शन, स्कॉलर्शिप या जड़े फिजिकली चैलेंजड होन और नहीं अफोर्ड कर सकते होन उना सब नो असी काफी स्कॉलर्शिप और सब कुछ कर दें हैं लेकिन मैं समझ दी हैं कि ए जड़ा असी जड़े बड़े स्थर्चे करवाना च ये मतलब नहीं कि जो देश करई और ये ये लेक्र नो तो असी सिख सक दे हैं कि अद्धनी तादा सिस्टम चारू कीता जाएं कि जित्दे जड़ा अफोर्ड कर सक दे ओना नॉर्मल फीज पे करन जड़े नहीं अफोर्ड कर सक दे उना ले एक पूरा फी सिस्टम जद ओना कोल पहे आन लगन तब फेर ओफीस रिटर्न कर सकते हैं लेकिन APJ क्योंके साड़ा मकसद एजुकेशन दा ए हैगा कि साड़े लिए not for profit है साड़े लिए business नहीं है तो साड़े हमेशा साड़ी कोशिश रहन दी है कि जड़े meritorious बच्चे है उनानों असी किद्दा help क जड़े सिख्या दी गाल कर दे हां ओदे पूरी सिसाइटी दे सिख्यत हों दी गाल भी अंदी है ताके जड़ी साड़ी सुसाइटी यू था जड़ा नौजवाने अग्यों एंपावर हो सकन काबल हो सकन अपनी जंदगी चलान लई भी ते सुसाइटी नो कुछ देन ली पर सिसाइटी दी लगपक 50 परसेंट जड़ी जन संख्यां दी है लड़कियां दी ओरतां दी ओरतां दी या विमिन इंपावर्मेंट लई या औरतां दी सिख्क्ति करन दे लई तुसी एक औरत हों देना थे खुद चैलेंजिस महसूस कीते उनंतियां च राके दे होई की प्रजेक्ट लॉंच कीते के तांकि औरतां उस शक्ति करन्वर लेके जाया जाए वैसे ता मैं थौनू दसा मेरे साब नाल था औरतां खुदी समरत हैं कि अपने आपनों सुसक्षित कर सकने सिरफ एक अपना मन और अपना माइंड खोलन वाली गल है और यासी चाहिए अप सब तो इंपॉर्टन चीज है जे एक औरत नों मिल जाये तो अपने आप पैरां चे भी खड़ी हो सकती है और अगे कुछ अपने आपनों कर भी सकती है इस करके असी काफी जगा लड़कियां दे स्कूल बनवा के असी दिते हैं गे लोकल गावां चे होर चे कि भी तुसी अगे चला के अनों लेके चलो असी विमन कॉलिज भी खुल ले हैं बैकवर्ड एरिया से और मैं कुछ सालना तो देख रही हैं कि उत्थे हॉली हॉली पहलना तक कुडियां नों पेज दे ही नी सी अगे पढ़न ले पर हॉली हॉली पहलना प्रिंसिपल जान दी सी बच्च अगे आप लिए नहीं पहलना दे ससुर आप ग्रैंड शारे लोग आके उत्ते बड़े शान नाल बैठके कि भी आज साधी बव डिग्री लारी है तो दे नाल फिर यह लगदा है कि हाँ वाक्य ही कुछ वर्थवाइल असी कर रहे हैं जी जी इन फैक्क के तुसी साधा APJ College जो फाइन आट्स भी जड़ा जलंदर थी है शुरू था ता कुडियां ले खोलिया गया सी फिर हॉली हॉली खैर मुंडिया नो भी इंट्रेस्ट सेगा क्योंके टोस फर म्यूजिक, डान्स, फाइन आट्ना रिलेटेट सेगा फिर हॉली हॉली जितना होर कोर्सेज भी इं सानु मतलब जड़ी भी ऐसी कैसे भी स्थर चे जड़ असी कुछ भी कर दे है तर साड़े एक्सपिरियंसे दूजी ओरता ना जरूर शेयर करना चाहिए पहला मैं थोड़ा शर्मान दी सी की अपने बाले चे गल करनी लेकिन मैं फील कर दी है जड़ होर ओरतां सुन दी है अना दे मन चे जड़े ख्याल हुंदे है कोई अंकुष हुंदा है कोई सोच होंदी की पतनी असी कर पाईये नहीं कर पाईये करना चाहिए नहीं करना चाहिए तो ओ फिर आपस री दूजे नू सुनके सानूं सबनों इंस्पिरेशन में दी मैं नू भी मिल दी है नाले ना पर जदोसी तॉड़ी गाल कार देया तॉड़नाल इंडस्टी दा भी तालुक जुड़दा है तुसरी के इंडस्टी चलावी रहो बहत बढ़े बदर दे पंजाब देवे चंड़ जड़ी है मुकाबल तन ओस तरीके ना विकास नहीं कर जिस तरीके नहार विकास होना चा मेरा दिली इच्छा है क्योंकि मैंनों इस मिट्टी चे बहुत जादा प्यार है मैं इत्थ ही पैदा हुई सी इत्थ ही वड़ी हुई सी मैं चांदनी है कि असी कुछ ना कुछ लाइए असी डिफरेंट डिफरेंट फील्स चे हागे बट आयम वेरी की वसी थे कुछ ना कुछ इंडस्ट्री लाइए कुछ इंवेस्टमेंट करिये तसी वह एक्स्प्लोर कर रहे हैं मेरा अपना एक ह्याल है कि देखो पंजाबियां चे बहुत हुनर है बहुत एंटर्पर्नियॉर्शिप है जित उसी पास चे देखो ता किनना बुला के कठा करके और एक कोई इतना दा एक जिनों केंदे वन विंडो टाइप असी अप्रोच इतने खठा करिये क्योंके मेंली की ओंदा जड़े लोग बार तो आंदे इन्वेस्ट कर और खास कर उननों थोड़ा जया रहेंदा है कि यसी इतने बैठके जगा जगा जग के एक महक में चे जाके कितना अपनी चीजां करवावांगे एक जड़ी यह हैंड होल्डिंग हो जाए और प्रोसेसिंग हो जाए नौक ओनली फर सेटिंग अप पर बाद चे चलान ले भी उन्होंनों यह लगए कि एक सूलियत है और हो सक्दा कुछी जहां होन भी लेकिन जड़ तक होना नो पता नहीं लगूगा तो फेर आज जड़ा आदमी डर्द है और जद बार चो भी इन्वेस्टेंट पान लग जान दी है थोड़ा इंफ्रास्रुक्चर भी ड्वेलप होना शुरू हो जान दै तो फेर जड़ी इंडस्ट्री लिस्ट होना नो भी मेरी देखो दिली इच्छा ते ही है मैं रबनाल प्राथना कर दी है कि मेरी इच्छा पूरी हो है इन्हें सारे काम कर देओ और एन्ने वड़े लेवल दियां अचीवमेंट्स किती आने और बड़े तरा नहीं नहीं प्रोजेक्स लाके आंदेओ ट्रेवल कर देओ और इन् स्ट्रेस और प्रेशर चो निकलन दा की तरीका हों दा तोड़ी स्ट्रेस बस्टर की है देखो जी मेरा था बड़ा सिंपल फॉर्मूला है जल्दे भी थोड़ा स्ट्रेस होन लगदा है मैं कमरा बंद करके पंज मिंट दीप ब्रीधिंग कर दी है थोड़ी जी है गा ट्रेवलिंग दा शॉक है गा नहीं नहीं जगा देखां एक्स्प्लोर करां हिस्टोरिकल मॉन्यूमेंट्स देखां तो जद कदी मौका मिल दा है ता कोशिश कर दी है पर मैं मिनू थोड़ा जी डावटेस चीज आंदा है कि इनना सारा काम एनिया सारी रिस्पोंसि सब्सक्राइबिल्टीज तेड़ने वड़ी तो डिशॉक भी उनले टाइम निकल पन्दा था तो मैं जी डिटर्मेंट कर लिया है लाइफ चे देखो जिंदगी सानू एक बार मिल दी है मनुष्य दा जड़ा जीवन है गा मैं सोच दी है एक कोई पता नहीं आदमी कर चला है तो सारी ना होन मैं कहरीं 50% भी हो जानता बड़ी खुशी दी गाल है कि लेकिन मेरा ये मानना है और मेरे फादर भी हमेशा मैंनो इह कहन दे सी कि बेटे कोई चीज तो करानी होए ना उस बंदे नू फट जड़ा बिजी होए मैं कि एक ही गाल होई कहने उनू पता है टा दूसी किस तरह मैनेज कर दे अपने पूरे दिन नो प्रायोरिटी बनानी पहन दी आदमी सोचे कि मैं सारे कम जो मैं करना चांद है कर लाओं दैट इस नौट पॉसिबल सो मैं थोड़ी शॉट्टम दिन दी महीने दी साल दी प्रायोरिटी बनानी है कि भी ए इदना दे जड़े कम है यह हर हाल अच्छे मैं करने है बाकी जे हो जानता बड़ी अच्छी गाल है और ओदे विच भी ए है कि मैं स्वेर शुरू कर दी है कि मैं जो चीज सही होनी चा कर सका ओ मैं रब दे आश्रवाज तो मैं कर लवां और शाम मुझा दिन खतम हुंदा है तब मैं फिर ओचीज नाल नहीं लेके चल दी जो दिन हो गया ओ हो गया और रोज मैं सुवेरे सुठके सोच दी है कि अजदा दिन मैं कर सकती है यह आदमी सोचन लग जाए कल कितना क करोंगी पर्सों कितना करोंगी दस साल बात कई था करोंगी फिर पार लग दा leda कि अजदे दैन दे बारे चे सोचो फिर नी पार लाग टा फिर ता हुई जन दे बिल्कुल, मैं, being administrator, being industrialist, being educationist, तोड़े तो society, तोड़े इन संस्थाम आने, तोड़े इन्सिटूशन में, तोड़े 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 एक्सपेक्टेशन हुन दी है, मैं दादी बन गई, तोड़े वेगा, तोड़े वेखेक्टेशन में, तोड़े तोड़े गएक तोड़े जादी हो गई है, तो दे भी दो बच्चे है गे, मेरा जड़ा खुशी है कि मैं कार जावाँ और अपने फैमिली दे नाल, अपने परिवार दे नाल, टाइम स्पेंड करा, एक किसम दा जड़ा तुछी स्ट्रेस बस्टर पुछिया सी ना पहला, लेकिन डिमांड्स रहन दी हैं, कई बार उना नाल टाइम स्पेंड करो, हस्बंड दी अपनी एक्सपेक्टेशन होनी हैं, लेकिन मैं एक चीज देखिये, कोई भी किसे ना, आदमी नो ए नहीं पुछदा, कि तुसी दो बिजनस कितना संभालते हो, या चार-पंच कम कितना संभालते हो, या नाल अपना कार कितना संभा देखिये, लेकिन एक चीज है कि अगें प्रायर्टी भी गल है, कि कदीर करनो ज्यादा त्यान देना पहना है, और उच्छे हो सकता है, तुसी उनना इनना अपना बिजनस और और चीजा ना वदा सको, जिनी शेयर तुसी अदर्वाइस वदा सक देखिये, और इससे तरह क इससे रिक्वाइड, लेकिन वो बैलन्स हो जानता है, पर I think I've been very lucky क्योंके मेरे हजबन ने भी मेनों बड़ा साथ जिता है, और सपोर्ट कीता है, सब जे लाइफ दे हुन तक दिया, जिनियावी मोमेंट्स अलाग पड़ा आए, अलाग लाग मोके आए, उना जो कोई बेस मोमेंट्स था, खैर, बहुत साथ है, उन्त उसी सोच जे पात था, पर मैं सोच दी है, इनी जटली जड़ा मेरे त्यांचे आ रहे है, इसकी जद मेरे बच्चे, यह तिनों बच्चे मेरे जड़े दोनों मुंडे कोड़ी है, यह अमेरिका स्टैंफर्ड उनिवरस्टी चे अपना बैचलर करन गए सी, तिनों ही उत्थे अडमिशन पाल लिया सी, जद एना दी, अडमिशन उत्थे होई, होना था चाहिए जद दिगरी मिल गई, पर जद अडमिशन होई, इनी मेरे बच्चे पढ़ चुके, और इस संस्था चे होना ने अडमिशन ले लिया, तद म जेना नों इतना दी पढ़ाई मिल जाएगी कि अग्ये चलके, और कुछ होए ना होए अपने पैराचे खुद ख़ड़े हो सकते हैं, हम इन्हे सारे काम करने लिए एक बड़ी इंटरनल पावर चाहिए होन दी है, एक तोनों इंटरनल स्पोर्ट चाहिए होन दी है, तुस मैंनों सोचिंदी भी नहीं लोड़, और मेरे फादर है कि, सेट सतपाजी दे नाम तो मेरे कहा जलंदर शेहर तक हैर सारी उन्हें जानदा है, और हिंदुस्तान भी जानदा है, और मैं उन्हें अपना सोर्स ऑफ इंस्पिरेशन ही नहीं, बलके मैं अपना गुरू मन दी ह हैं, और सब तो जादा जो मैं सोच दी हैं आज जड़ा मैं शुरू छे किया सी, कि कदी भी जड़ मैं उन्हें एक लौती उलाद हैं, ना मेरा प्राय ना पैन हैं, पर कदी भी उन्हें ने महसूस नहीं होन दिता कि भी तू कुड़ी हैं, या मैं नहीं मुन्डे दी हैसास रह गया कि मेरे को नहीं बेटा होया, और फिर उना ने हमेशा मैं नो प्रोचसान दिता कि जो तू करना चांदी हैं, जिद्दा करना चांदी हैं, हमेशा मैं नो इनकारिजमेंट दिती, पर सब तो जादा उना दी अपनी जिंदगी एक मिसाल से गी, जड़ी सिखन वाली से गी, क्योंकि उना दा जितना एक फ्रीडम फाइटर से गे, और फिजिकली चैलेंज से गे, उना नो पोलियो से गा जादो छोटे सी, ओदे बावजूद, उना ने एमे मैथमेटिक्स, गोल्ड मेडलिस्ट, कंबाइन पंजाब तो उस ताइम पर उना ने कीता से गा, अगे लाके गए, मैं उना चो तिंचार चीजां जड़ी सिखी हैं, कि भी एक ता हार्ड वर्क, मेहनत दा होर कोई सबस्टी चूट नहीं है, जिए जिन्दगी चे सकसेस पानी है, ता मेहनत ता करनी है, दूजे मेहनत करो और अगे फल ना देखो, मेहनत करो, रब दे उत् होगे तक कोई ना कोई खिड़की, दरवज्जा, किते ना किते जरूर थोड़े लही खुलूगा, जिन्दगी है, कि सब तो अंधकार हुंदी है रात तो, उदे वादी स्वेरा हुंदा है, तो ओ गल मेरे दिल चे रह गई, और जिन्दी चे वाकई कई ऐसे मौके आए, ज बहुत खूब और मैम तुसी बड़ी सची गल किये क्योंकि कंदे ने जे दिन तो बाद रात आं दिया है ते एवी साचा है कि रात तो बाद दिनने भी ओना ही ओना हुंदा है, तो मैंनों पूरा जिकीन है कि जिन्यां गल्ला बलिया, मैम ने कहिया ने, उना दा इक इक सच्चा है, इक इक शबद इना मजबूत है और इक इक शबद इनी प्रेड़ना देन वाला है कि हर इंसान अगर उना दी जिन्दगी दे सिरफ कुछ घू ही प्रतिशत गल्ला नों अपना ले ते वडियां काम्याबिया होना ली कोई बहुत वड़ी प्राप्ती नहीं रहा सानु सुनके बहुत वदिया ले गया तो हम भी बहुत प्रेड़ना मिली होएगी और मैं तड़ा स्टूडियो चांदी सार नगला कर ली तड़ा बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू बेरी माच, मेरे बुलान ली शुक्रिया, थैंक यू